Hello friends, welcome to my channel mom's cooking Kala. आज मैं आई हूँ आपके लिए लेकर एक न्यू रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे चटनी, Patthar Chat ke Patton Se चटनी बनाने की रेसिपी। तो देखिए हमारे इंग्रेडिएंट जो हैं वो हैं टमाटर, हरी मिर्चें, ज़ीरा, नमक, लहसुन की कुछ कलियाँ, हरा धनिया और Patthar Chat ke Patte। तो हम इससे अपनी चटनी बनाएंगे। ये बहुत टेस्टी चटनी बनती है। आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, किसी भी डिश के साथ अपनी खा सकते हैं, चाहे वो राइस हो, चावलों के साथ खा सकते हैं या दाल के साथ खा सकते हैं या किसी भी सब्जी के साथ खा सकते हैं आप। तो देखिए ये हैं Patthar Chat ke Patte। इनमें थोड़ी खटास होती है और ये बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तो हम इनसे चटनी बनाते हैं। तो चलिए स्टार्टिंग करते हैं चटनी बनाने की। मैंने एक जार में, अपने मिक्सी जार में ये सारे इंग्रेडिएंट एक एक करके डाल दिए हैं। मैं एक एक करके इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको याद रहे कि आपने क्या-क्या चीज़ ली है। तो पहले मैंने लिया था हरा धनिया, फिर मैंने हरी मिर्चें ली थी जो उन्हें कट कर दिया था, टमाटर को चॉप कर लिया है। ये है Patthar Chat ke Patte, इन्हें मैंने कट कर लिया है। लहसुन की कलियाँ, इन्हें कट कर लिया है। अब मैं ऐड कर रही हूँ नमक एक चम्मच, एक चम्मच ज़ीरा और इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। मेरी चटनी रेडी है। अब चटनी अभी रेडी नहीं हुई है प्रॉपर तरीके से, मैं इसे निकाल लूँगी बाउल में। देखिए इसकी थिकनेस ऐसी रहनी चाहिए, इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है और ना इससे ज़्यादा गाढ़ा। ये इतनी थिकनेस में ही अच्छी लगती है खाने में। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ नींबू का रस। अब अच्छे से मिक्स कर दूँगी और देखिए मेरी चटनी रेडी है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।